हमारे जो बुज़ुर्ग थे शिब्बा सिंह, उन्होंने एक शराब का ठेका खुलवाया था सिर्फ सुल्ताना के लिए, जिससे वो वहाँ आए, शराब पिए और वो पकड़ने का मौका मिले।
तो सर जैसे अभी आपने बताया था कि आप सुल्ताना डाकू को एक डाकू नहीं बल्कि एक क्रांतिकारी के रूप में देखते हैं, तो इंटरनेट पे काफ़ी कुछ रहता है सुल्ताना डाकू के बारे में। किला बना हुआ है नवाजुद्दीन का, जिसे सुल्ताना डाकू का किला कहते हैं। वहाँ पर हमें कुछ लोगों ने बताया कि उन लोगों को वो जगह खेती करने के लिए दे दी गई थी। तो बहुत सारी भ्रांतियाँ इस तरह की फैली हुई हैं, तो कुछ इन पर प्रकाश डालिए।
हमारे यहाँ लोकल में उसे सुल्ताना का किला कहलाता, लेकिन वो सुल्ताना ने नहीं बनवाया था, वो नजीबुद्दौला जो नवाब थे, जिनके नाम से नजीबाबाद पड़ा हुआ, उनका बना हुआ है और वो 1755 में बना था।
जी। जी।
सुल्ताना का किला इसलिए नाम पड़ा, सुल्ताना जो था कौम से भातू था और यहाँ हरतले का रहने वाला था, तो वो जराइम पेशा ये ट्राइब मानी जाती थी।
हम्म। हम्म।
तो उन पूरी ट्राइब को यहाँ नज़रबंद रखा जाता था, दिन में उन्हें छोड़ दिया जाता था, वो आसपास के किसानों के यहाँ मजदूरी करते थे और शाम को उनकी गिनती हाजिरी होकर उनको बंद कर दिया जाता था। बस ये मशहूर या सुल्ताना का किला इसलिए हुआ कि सुल्ताना अपने बचपन में उस किले से भाग गया था ब्रिटिश के पहरे से। तो ये एक अगर आपने वो देखा हो किला, अब मतलब कोई आदमी यकीन नहीं कर सकता कि एक चौदह पंद्रह सोलह साल का बच्चा वहाँ से कैसे भाग जाएगा।
अच्छा। हम्म।
वही उसकी एक कामयाबी थी मेरे हिसाब से, और जब ही उसका नाम सुल्ताना का किला पड़ा। दूसरी बात ये कि इंटरनेट पे मैंने देखा है, कोई कहता है कि साहब वो रामनगर में पकड़ा गया था, वो फलाना पकड़ा गया था।
हम्म। हम्म।
ये हमारे पास में भागूवाला के पास में एक जगह है गेंडी खाता, यो गेंडी खाता में पकड़ा गया था और वहाँ एक शराब की दुकान, हमारे जो बुज़ुर्ग थे शिब्बा सिंह, उन्होंने एक शराब का ठेका खुलवाया था सिर्फ सुल्ताना के लिए, जिससे वो वहाँ आए, शराब पिए और वो पकड़ने का मौका मिले।
अच्छा। तो देखिए किस तरह से सुल्ताना डाकू पकड़ा गया, ये भी हमें यहाँ पर बताया गया है।